Hello student, how are you all? I hope you all are fine. Today we are going to do EVS. Please take this Marvel semester series. Turn your page and open page number 82. Page number 82 open करो और यहाँ पे आज की डेट लिखो। ओके, लिख दी डेट। अब यहाँ पर क्या लिखा है? Some vegetables can be eaten raw and some have to be cooked. तो यहाँ पर आपको जो वेजिटेबल्स दिए गए हैं उसमें कुछ वेजिटेबल्स ऐसे हैं जो हम डायरेक्ट खा सकते हैं और कुछ वेजिटेबल्स ऐसे हैं जिसको हमें पका कर खाना पड़ता है, ऐसे ही कच्चा हम खा नहीं सकते हैं। ओके, अब लिखा है put a tick in the box near the vegetables that have to be cooked before eating. तो हमें टिक मार्क करना है उस वेजिटेबल्स पर जो हम कच्चा नहीं खा सकते हैं, उसको हमें कुक करना पड़ता है खाने से पहले। तो हम देखेंगे कौन से वेजिटेबल्स ऐसे हैं जो हमें पका कर खाने पड़ते हैं। ओके, तो चलो आप देखते हैं हम। ये वेजिटेबल है वो हम सलाद में भी खा सकते हैं, यस, तो उसको पकाना नहीं पड़ता है। तो यहाँ पर हम टिक करेंगे नो। फिर यहाँ पे ये भी हम ऐसे ही खा सकते हैं, उसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, तो इसीलिए हम यहाँ पर टिक करेंगे नो। इसको ये क्या है? पंपकिन है, यस, तो इसको तो हमें पका कर खाना पड़ता है, तो इसलिए यहाँ पर टिक करो। फिर ये क्या है? ब्रिंजल, यस, तो उसको भी हमें पका कर खाना पड़ता है, कच्चा खा सकते हैं हम? नो, तो यहाँ पर टिक करो। अभी ये क्या है? पटेटो, तो इसको भी हम पका कर खाते हैं, यस, खाने से पहले हमें कुक करना पड़ता है ना इसको, तो यहाँ पर टिक करो। फिर ये क्या है? कैबेज, यस, तो इसको तो हम ऐसे भी खा सकते हैं, तो यहाँ पर टिक नहीं करना है। फिर ये क्या है? कैरेट, तो इसको हम पका कर खाते हैं? नो, तो यहाँ पर टिक नहीं करना है।
और इसको हम पका कर खाते हैं, ऐसे ही हम कच्चा नहीं खा सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे टिक करो। ओके, अब इसको हम पका कर खाते हैं ना, यस, तो क्या करना है? टिक। ओके, अब ये क्या है? लेडी फिंगर, तो इसको हम पका कर खाते हैं, तो यहाँ पे टिक करो। फिर इसको हम सैलड में खा सकते हैं, उसको पका कर नहीं खाते हैं हम। यस, तो यहाँ पर टिक नहीं करना है। अब इसको हम पका कर खाते हैं, यस, है ना, तो यहाँ पे टिक करो। हो गया। इसी तरह से आपको ये पेज कंप्लीट करना है। अब इसके बाद आप पेज नंबर ओपन करो 86। पेज नंबर 86 पर यहाँ पे आज की डेट लिखो। अब ये क्या दिखाई दे रहा है आपको पिक्चर में? कैमल, यस। तो आपको इसमें कलर करना है। ओके, और अब क्या करना है आपको? ये बुक क्लोज करनी है।